हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। तो आज मैं आपके लिए सिंपल, इजी और टेस्टी आलू की सूखी सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। ये सब्जी बहुत टेस्टी बनती है, दाल के साथ खाओ, राइस के साथ खाओ, परांठे के साथ खाओ, सबके साथ अच्छी लगती है। तो चलिए शुरू शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने पाँच मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। तो आज मुझे बहुत जल्दी थी बनाने की सब्जी, तो मैंने फटाफट इसको माइक्रोवेव में रखा और सिक्स टू सेवन मिनट्स के लिए बॉईल कर दिया था। सिक्स टू सेवन मिनट्स के बाद बॉईल होने के बाद मैंने इसको ठंडा होने के बाद कट कर लिया था। अब मैंने साथ ही मैंने दो प्याज लिए हैं, इसको चॉपर में चॉप कर लिया था और साथ ही मैंने एक कढ़ाई रख ली थी और इसमें वन टेबलस्पून ऑलिव ऑयल डाल लिया था। ऑलिव ऑयल जब गर्म हुआ तो मैंने चॉप किए हुए दो प्याज डाल दिए थे। हम इसको अच्छे से सौटे करेंगे जब तक ये सुनहरा रंग ना हो जाए हमारे प्याज का। देखिए हम प्याज को अच्छे से सौटे कर रहे हैं। साथ ही जब सिक्स टू सेवन मिनट्स के बाद जब हमारे आलू हो गए थे तो मैं अभी चेक कर रही हूँ नाइफ से कि ये अच्छे से हमारे बॉईल हो चुके थे। तो मैं इनको काट रही हूँ ताकि ये ठंडा हो जाए और हम इसे कट कर लें। तो अब हम प्याज के तरफ आ जाते हैं। प्याज को अच्छे से सौटे करेंगे और साथ ही दो टमाटर और दो हरी मिर्च को चॉपर में चॉप कर लेंगे। इस टाइम पे हमारा जो प्याज था वो अच्छे से सौटे हो गया था। साथ ही हम इसमें चॉप किए हुए टमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे। इन सबको अच्छे से सौटे करेंगे जब तक ऑयल ना छोड़ दे। आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से सौटे हो रहा है। इस टाइम पे हमारा टमाटर भी अच्छे से सौटे हो गया था। साथ ही अब हम डालेंगे अपने बेसिक से मसाले, जिसमें मैंने डाला है नमक आधा टीस्पून, आधा टीस्पून हल्दी, आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून ब्लैक पेपर और वन फोर टीस्पून भुना जीरा। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तड़के के साथ। साथ ही मैंने थोड़ा सा पानी डाला है ताकि अच्छे से जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से रिच जाएं तड़के के साथ। अब मैं साथ ही साथ अपने बॉईल किए हुए पोटैटोज़ डाल दूंगी और क्रश्ड कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी मैंने यहाँ पे वन फोर टीस्पून ली है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबको। देखिए हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। आप अपनी फैमिली को खिलाएं, खुश कर दें। टेस्टी टेस्टी लंच में भी भेज सकते हो बच्चों के। आप ये सब्जी कभी भी खा सकते हो। तो देखिए ऊपर से मैंने धनिया पत्ती डाल दी है। बहुत ही अच्छी लग रही है सब्जी दिखने में और खाने में भी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी थी। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you for watching.